Hare Krishna. एक सत्तर साल के बुजुर्ग अपनी संपूर्ण जमा पूंजी मात्र चालीस रुपए लेकर क्या सिर्फ अपने गुरु की आज्ञा पालन के लिए सात समुंदर पार पाश्चात्य देशों में अकेले, वो भी बिना किसी पहचान और रहने खाने की व्यवस्था के, केवल धर्म का प्रचार प्रसार और भगवान के संदेशों को जन जन तक बिना किसी स्वार्थ के पहुंचाने के लिए जा सकता है? यदि ये हम आप जैसे किसी सामान्य व्यक्ति की बात होती तो इस प्रश्न का उत्तर केवल और केवल असंभव होता। इस बात से आप सहमत होंगे। लेकिन भारत देश के सुपुत्र ISKCON के फाउंडर आचार्य अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी Srila Prabhupada जी ने ये असंभव और दुष्कर कार्य कर दिखाया। आज से कुछ वर्षों पूर्व भक्ति भजन, पूजा पाठ, मंदिर, भगवान के श्री विग्रहों की सेवा, प्रसाद वितरण आदि सिर्फ भारत भूमि पर ही देखने को मिलती थी, किंतु वर्तमान समय में Srila Prabhupada जी की कृपा से अब ये सब संपूर्ण जगत में विधिवत पालन किया जा रहा है। आखिर ये सब Prabhupada जी ने कैसे और कब शुरू किया, इसे संक्षिप्त में समझने का प्रयास करते हैं। Srila Prabhupada ने पहली बार अपने कदम अमेरिका की भूमि पर 17 सितंबर 1965 को रखे और भारत भूमि से अमेरिका की यात्रा जलदूत नामक जहाज में तकरीबन एक महीने के सफर के दौरान अनगिनत शारीरिक कठिनाइयों के साथ-साथ बुखार, चक्कर आना, उल्टी और दो बार दिल का दोहरा पड़ने जैसी परिस्थितियों का सामना करते हुए किया। Srila Prabhupada जी के पास उस समय सिर्फ 40 रुपए और श्रीमद् भागवतम समेत कुछ किताबें ही थी। न रहने की व्यवस्था, न खाने पीने की सुविधा, स्वास्थ्य की तो बात जाने दो, न कोई परिवार, न कोई संबंधी, केवल भगवान श्री कृष्ण के प्रति अटल विश्वास, प्रेम और गुरु एवं भगवान की शिक्षाओं को जन जन तक पहुंचाने की तड़प। बस। अमेरिका की इस यात्रा के दौरान Srila Prabhupada ने अपनी डायरी में एक कविता लिखी। उस कविता में उन्होंने श्री कृष्ण के साथ अपने हृदय की बात और कृपा की याचना की। Prabhupada लिखते हैं, I am a useless fellow, मुझे भक्ति के विषय में कुछ नहीं पता, न मेरे पास कोई ज्ञान है न कोई विज्ञान। Srila Prabhupada लिखते हैं, 1922 में मुझे मेरे गुरु का आदेश मिला कि पाश्चात्य देशों में जाकर भक्ति का प्रचार प्रसार करो और अब 1965 चल रहा है। 43 साल मैं केवल सोचता रहा, लेकिन इस आज्ञा को पूरा नहीं कर पाया। आज आपने मेरी इच्छा को पूर्ण किया है। Prabhupada जी इस पत्र में भगवान का धन्यवाद कर रहे हैं। आपको बता दें कि पाश्चात्य देशों में जाने के पूर्व भी Srila Prabhupada जी ने भारत भूमि पर भक्ति के प्रचार प्रसार के अथक प्रयास किए थे। Prabhupada जी ने कभी अपना समय व्यर्थ नहीं किया। वो सर्वथा ही अपने गुरु की आज्ञा का पालन करने की दिशा में आगे बढ़ते रहे, डटे रहे। मानो ये ऐसे हुआ जैसे Prabhupada जी ने 43 सालों तक Hare Krishna आंदोलन के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ ISKCON की नींव बनाने में लगाई है, किंतु कभी इसका श्रेय स्वयं नहीं लिया, सदैव इसे भगवान और गुरु के चरणों में समर्पित कर दिया।
Prabhupada जी ने इस आंदोलन की शुरुआत ऐसे सभ्यता वाले लोगों के बीच शुरू की जो लोग ना भगवान श्री कृष्ण के विषय में कुछ जानते थे न मानते थे। वो लोग सदा राजसिक और तामसिक कार्यों में लिप्त थे। Prabhupada जी ने माया के विरुद्ध ये असंभव युद्ध ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम, हरिनाम, श्री कृष्ण प्रसाद, गुरु निष्ठा, भगवान और उनके प्रेम के प्रति अटल विश्वास, इन शस्त्रों द्वारा लड़ी और विजयी हुए। Prabhupada जी को पूर्ण विश्वास था कि भगवान एक अद्भुत जादूगर हैं और उनकी अहेतुकी कृपा से असंभव कार्य भी संभव हो सकता है। इस विश्वास के साथ लगभग एक साल कठिन प्रयासों के बाद Prabhupada जी ने 26 सेकेंड एवेन्यू नामक जगह को फर्स्ट कृष्णा कॉन्शियस टेंपल के रूप में बदल दिया और वहां से शुरुआत हुई ISKCON की। और वर्तमान समय में Prabhupada जी की कृपा से पूरे विश्व भर में लगभग 1000 से अधिक ISKCON सेंटर्स के निर्माण हो चुके हैं। और इसी तरह Prabhupada जी ने विदेशों में सबसे पहली रथ यात्रा अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में शुरू की। कहते हैं ना, निष्ठा और विश्वास में बहुत बल होता है, जो Srila Prabhupada के अथक प्रयासों से सिद्ध हो चुका है। आइए इस शुभ दिन पर Srila Prabhupada जी की कृपा प्राप्त करते हुए भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में अग्रसर होने की प्रार्थना करें। धन्यवाद। Hare Krishna.
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.